हेलो दोस्तों, welcome to my channel. और मैं लाई हूँ आज आपके लिए करेले की recipe. Karela तो वैसे सबको पसंद नहीं होता है, लेकिन जो इस तरह बनाएँगे तो फिर जो नहीं खाते हैं वो भी खाएँगे, मांग मांग कर खाएँगे दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे स्टाइल में। तो ये है Karela, मैंने एक पाव Karela लिया था और Karela मेरा पतला वाला था, आप देख सकते हैं इसमें बीज नहीं होता है, बहुत ही पतले पतले ही होते हैं, लंबे लंबे, और ये ज़्यादा कड़वे भी नहीं होते हैं। लेकिन अगर आप कड़वे वाले भी बनाएँगे इस तरह से तो उतने कड़वे नहीं लगेंगे। तो चलिए मैंने करेले को इस तरह से काट लिया था और मैंने डाला इसमें एक चम्मच नमक और आधा चम्मच हल्दी और इन सबको अब हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो दोस्तों इस तरह से मिक्स करने से ये होता है कि इसकी कड़वाहट ज़रा सा भी नहीं लगता है।
ख़त्म हो जाती है।
तो देखिए इस तरह से अच्छे से मिक्स कर देंगे और एक घंटे के लिए रख देंगे। तो एक घंटा मेरा हो गया था, देखिए मैं उसको निकाल लिया है मैंने और इसको अच्छे से मैश किया है और इसको पाँच तीन चार पानी से धो लिया है अच्छे से। और अब ली है मैंने कढ़ाई, कढ़ाई हमारी गर्म हो गई है। तो देखिए कढ़ाई में सबसे पहले हम मसाले को भूनेंगे। तो ये लिया है मैंने दो चम्मच धनिया साबुत और एक चम्मच सौंफ लिया है मैंने। इससे खुशबू बहुत ही अच्छी आती है दोस्तों। तो ये हमें ड्राई रोस्ट करना है, बहुत ही अच्छे से हम इसे भून लेंगे एक मिनट के लिए। तो भुन गया हमारा, उसे निकाल कर हम महीन दरदरा पीस लेंगे। तो फिर देखिए मैंने तेल डाला है दो बड़े चम्मच, करेले में थोड़ा ज़्यादा ही तेल पड़ता है। और ये ली है मैंने प्याज, तो एक पाव का मेरा Karela था और एक पाव से एक दो ज़्यादा मैंने प्याज ली है। जितना आप Karela यूज़ करें उससे थोड़ा सा एक दो प्याज ज़्यादा ही लें, तो इससे Karela जो है कम कड़वा लगता है। तो प्याज को हमें सबसे पहले ब्राउन नहीं करना है, तेल में हल्का सा सिर्फ उसे नरम करना है, मुलायम करना है, उसका कलर भी चेंज ना हो, बस उतना ही रहे। तभी हम उसमें करेले सारे डाल देंगे जो हमने धो लिया था तीन चार पानी से। जो नमक और हल्दी हमने डाला था वो हमें पूरी तरह से धोकर फेंक देना है पानी को। वो पानी आप फेंके नहीं, अगर आपके यहाँ पेड़ पौधे हों तो आप उसमें डाल सकते हैं दोस्तों। तो देखिए अब इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, क्योंकि हमने पहले भी करेले को नमक में जो है डाल कर रखा था, इसलिए इसमें थोड़ा ही नमक डालें। और इसे अब बहुत ही स्लो आंच पे आप रख दें इसको, कम से कम 20 मिनट के लिए इसे गलने तक पकाएँ। तो बीच-बीच में आप देखा करें दोस्तों, नहीं तो Karela नीचे से जलने लगेगा और इस तरह से Karela बहुत ही गल जाएगा बहुत जल्द। तो देखिए मेरा Karela भी गल गया है और अब मैं उसे एक दो मिनट भून लिया है मैंने। और अब जो मसाला मैंने भून कर पीस करके रखा था उसे मैंने डाल लिया है, सौंफ और धनिए को, और इसे हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है। तो ये Karela अगर आप बनाएंगे इस तरह से तो बहुत ही बहुत ही मज़ा आने वाला है खाकर, सभी लोग खाएंगे इसे। और इस स्टेज पर अब इस, इसमें मैंने आधा चम्मच जो है चाट का मसाला डाला है या आमचूर पाउडर भी आप डाल सकते हैं, इससे Karela बहुत ही कम कड़वा हो जाता है। तो देखिए मैंने वो भूल गई थी, मैंने वो आपको नहीं दिखाया, तो उसके लिए मैं सॉरी बोल रही हूँ दोस्तों। तो इस तरह से आप बनाएं। तो ये Karela देखिए मैंने एक मिनट के लिए और ढककर पका लिया है और ये बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, गल गया है और ये ज़रा सा भी कड़वा नहीं लगेगा, बच्चे भी खाएंगे और बहुत ही सेहत के लिए बहुत ही जो है फ़ा-, फ़ायदेमंद होता है ये दोस्तों। तो इसे खाएं, बनाएं गर्मा-गर्म और मज़े लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा, तब तक के लिए।
Bye bye.